दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल वहां पर कुछ कह रहे हैं आए सीधे रुख करते हैं उनके पास मेरी बात सुनी है क्या एक स्टेट की पुलिस ये कह सकती है कि मुख्यमंत्री को हम आटो में अगर वो जाएगा तो सुरक्षा नहीं दे सकते मैं पंजाब में आटो में गया मैं दिल्ली में आटो में जाता हूँ वहां तो कभी किसी ने नहीं कहा कि आप आटो में जाएंगे तो हम आपको सुरक्षा नहीं दे सकते एक मिट बात पूरी सुनिया उनका मकसद सुरक्षा देना या नहीं देना नहीं था उनका मकसद था मुझे जनता के बीच में जाने से रोकना जनता में तो केजरीवाल जाएगा केजरीवाल तो जनता का आदमी है केजरीवाल तो जनता में जाएगा और इस दुनिया में किसी की हिम्मत नहीं है जो केजरीवाल को जनता से काट सके तर्क वितर्क मत कीजिए आप उनकी मन्शा समझने की कोशिश कीजिए उसके बाद में गया ना सिक्योरिटी दी ना उन्होंने नंगे हो गए ना सर दूसरा सवाल ये भी है कि कॉंग्रेस के नेता है अजोई कुमार उन्होंने ये आरोप लगाया है कि चंदिघ्ड के अंदर आप लोगों के पास तंखा देने के लिए पैसे नहीं है, लेकिन एग्वरंइजिंग कैपीछ आप gözण DR की शरकार है पंजाब की सरकार है उसने करोडो रूपे गुजरात की अंदर इंवेस्ट किये किसने पूचा है सवाल ये कॉंग्रेस के नेता अजोई कुमार जो है उन्होंने आरोप लगाया है कॉंग्रेस खतम हो गई है उनके प्रश्णों को लेना बंद कर दीजिया वाल उनके प्रश्णों के बारे में चिंता मत कीजिये जनता साथ है जनता के मन में कोई प्रश्ण है कोई प्रश्ण नहीं है जनता सब खोश है TV9 से जीनेश मटल मेरा सवाल है कि कल जीस प्रकार से आपने रिचसा में जाके और्टों वाले के घर पे खाना खाए मगर वो जो विस्तार था वो CM का तो था ही, मगर साथ में अमित सा का भी था, क्या पहले से प्लान किया हुआ था कि वो ही जगे पे जाना जो बाजब का गड़ गीना जाता है, कुछ प्लान था पर मुझे लगता है कि उन नेताओं को भी जाना चाहिए वहाँ पर, जब मैं, मैंने कल रात के वापस आने के बाद मैं सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो देख रहा था, तो वहाँ जनता इतनी खुश थी मुझे देखके, इतनी खुश थी अपने बीच में देखके, तो लो है, तो उसने पत्रकार ने पूछा भई, कभी चुनाओं में तो वोट मांगने आते हैं, कहते हैं चुनाओं में वोट मांगने भी नहीं आते, आप सोचिए, इतना हेंकार हो गया इन लोगों को, इतना हेंकार हो गया इन लोगों को, इनको लगता है, ऐसे ही जीत जाएंग वोट मांगने की क्या जुरूरत है वोट मांगने भी नहीं जाते जनता के काम क्या करेंगे हम जनता के लोग हैं हम जनता के बीच में रहते हैं तो कल मेरे उस ओटो वाले भाई के हाँ खाना खाने से इन लोगों को इतनी तकलीफ हो रही है मैं उसे निवेदन करूँगा आप भी सब लोग जाईए और खाना खाईए जनता के बीच में पता चलेगा कि जनता की तकलीफ क्या है